हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो दोस्तों, INMO का पेपर इक्कीस तारीख को हुआ और उसके solution, official solution same day आ गए और बच्चों ने उसकी डिटेलिंग मांगी हम लोगों से। तो जैसे जैसे हम लोग को टाइम मिल रहा है दोस्तों, वो वीडियोस हम लोग आपके लिए लेके आ रहे हैं। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन हम आपको एक्सप्लेन करते हैं और पार्शियल मार्किंग का भी हम इसके अंदर आपको बताते हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों ये था, in a triangle ABC with CA equal to CB, point E lies on the circumcircle of triangle ABC such that triangle ECB equal to 90 degree. The line through E parallel to CB intersects CA in F and AB in G. Prove that center of the circle of triangle EGB lies on the circumcircle of triangle ECF. तो अब देखिए दोस्तों, इसको है ना सबसे एलिगेंट सॉल्यूशन इन्होंने दे रखा है, मगर ये बहुत क्रिस्प है, इतना छोटा सा दे रखा है तो ये समझ में नहीं आया होगा। तो मैं इसको अच्छे से डायग्राम बना के एक्सप्लेन करा हूं। ये डायग्राम है दोस्तों, देखिए CAB हम लोगों को एक आइसोसेलेस ट्रायंगल दे रखा है जिसमें CA और CB बराबर है, राइट। फिर ये बोलता है कि ये एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है CEB जिसमें एंगल ECB 90 degree है। तो भाई साहब ये 90 डिग्री हो गया, राइट। अब ये 90 डिग्री होने से क्या फायदा होगा मैं आपको बताता हूं, देखिएगा, है ना। ECB 90 degree हो गया। अब उसके बाद ये बोला कि ये एक लाइन पैरेलल बनाई है इसके, मतलब, मतलब BC के पैरेलल लाइन है ये वाली, जो CA line को F पे कट कर रही है और यहां पे G पे कट कर रही है, ठीक है। अब कुछ मार्किंग्स मैंने की है दोस्तों, देखिए क्योंकि ये कॉर्ड है, ये कॉर्ड है, ये अगर इधर एक्स एंगल बनाएगी तो इधर भी एक्स एंगल बनाएगी, राइट। अब हम लोग को बेसिकली ये बोला था कि ये जो ग्रीन ट्रायंगल है ना, EGB triangle का सरकम सर्कल, इसलिए मैंने ये सरकम सर्कल बना दिया जो EGB का है। इसका जो सेंटर होगा जो कि O माना है, वो सेंटर बेसिकली ECF के सरकम सर्कल पर लाई करेगा, ठीक है। तो ECF को हमने व्हाइट से मार्क कर दिया है। अब जनरली इसके अंदर एंगल चेजिंग एक, एक वाइज सॉल्यूशन होता है, ठीक है। अब आप देखिए, क्योंकि E A B C ये सब लिखना पड़ेगा आपको, E A B C एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो अगर ये एंगल 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री होगा, राइट, ये पूरा 90 डिग्री होगा। अब देखिए, क्योंकि ये लाइन पैरेलल है, ये एंगल और ये एंगल दोनों थीटा हो गए, भाई ये थीटा है था पूरा तो ये भी थीटा होगा, और क्योंकि ये आइसोसेलेस था तो ये थीटा ये थीटा से ये बराबर आ गए। अब ये दोनों बराबर आते ही बेसिकली आप देखिए ये थीटा है ये थीटा, ये आप 90 डिग्री प्रूव कर चुके हैं, ये 90 माइनस थीटा हो गया। अब ये 90 माइनस थीटा है और ये ऑलरेडी 90 माइनस थीटा था क्योंकि 90 डिग्री था, थीटा 90 माइनस थीटा, तो ये दोनों भी बराबर आ गए, तो ये और ये बराबर आ गए, तो ये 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 बराबर हो गए। राइट एंगल ट्रायंगल में कब होता है ये, जब ये ए एफ मीडियन होती है, तो एफ मिड पॉइंट आ गया, राइट। अब देखिए मैंने ई जी बी का सरकम सर्कल बनाया, ई जी बी का सरकम सर्कल बनाया, तो एफ मिड पॉइंट हो गया ना ई जी कॉर्ड का, ई जी कॉर्ड का मिड पॉइंट हो गया। अब आप देखो ध्यान से, ये ई जी कॉर्ड यहां पे अगर एक्स एंगल बना रही है तो सेंटर पे टू एक्स बनाएगी, और क्योंकि ये मिड पॉइंट है, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, राइट। यही तो होता है भाई। ये कॉर्ड यहाँ पे सरकमफरेंस पर अगर एक्स बना रही है तो सेंटर पे टू एक्स बनाएगी, और ये क्योंकि मिड पॉइंट है तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, तो आधा आधा हो जाएगा, ये एक्स हो गया, ये एक्स हो गया। अब आप देखिए, क्योंकि ओरिजिनल सर्कल के अंदर ये कॉर्ड यहाँ पे एक्स बना रही थी, यहाँ पे एक्स, तो ये दोनों एक्स हो गए। अब इसका मतलब क्या हुआ, ये दोनों एक्स होने की वजह से जो ECF का आप सरकम सर्कल बनाएँगे, ECF का, वो O से पास करेगा। O से क्यों पास करेगा? O से इसलिए पास करेगा क्योंकि देखिए angle in same segment equal आ रहे हैं। तो ये बेसिकली प्रूफ इन्होंने एक्सप्लेन किया और मैंने दोस्तों उसी प्रूफ को एक्सप्लेन किया है जो इन लोगों ने दिया है, है ना, मेरा कुछ इसमें कंट्रीब्यूशन नहीं है, ठीक है। तो मैंने बस बच्चों की जो रिक्वेस्ट है उसके बेसिस पर इसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। अब दूसरे क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। तो दोस्तों प्रॉब्लम नंबर टू जो है ना वो कॉम्बिनेटोरिक्स का है, और आ, मेरे को ये मानना है कि इसमें पार्शियल मार्किंग सभी बच्चों की आने वाली है, तो कुछ ना कुछ। अब जो भी बच्चा आरएमओ और IOQM क्लियर करके आया है वो ये चीज समझ गया होगा कि सर ये आंसर हो सकता है, है ना। अब आप देखो, है ना, मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूं पहले। ये मान लीजिए रो वन है, है ना, ऐसे करके रो 2024 है, फिर ये कॉलम वन है, कॉलम टू, कॉलम 2024, राइट। वो क्या बोल रहा है कि आप रो या कॉलम में से कुछ भी एक चूज करो, उस रो के, जैसे मैंने रो वन चूज की तो थाउजेंड कोई से भी आप रेड कर सकते हो, कोई से भी थाउजेंड रेड कर सकते हो। अब उसके बाद आप जो रेड, जो रो चूज करोगे, जो भी रो चूज करोगे या कॉलम चूज करोगे, उसके अंदर रेड कलर का बॉक्स नहीं होना चाहिए। तो जैसे मान लीजिए आपने रो वन चूज की, रो वन चूज करके आपने थाउजेंड बॉक्सेस को रेड किया। अब आप अगले बार में क्या-क्या सेलेक्ट नहीं कर सकते, रो वन सेलेक्ट नहीं कर सकते, कॉलम वन से लेकर कॉलम थाउजेंड तक सेलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप रो वन में पहले थाउजेंड को रेड करोगे तो column one, column two, column three, column four सब में एक ना एक रेड हो जाएगा, करेक्ट। तो अब इन लोगों ने इस पूरी सिचुएशन को कैसे बोला है कि यार एन जो है ना वो आपका 2024 है और जो के है वो थाउजेंड है, ठीक है, यही दो इंपॉर्टेंट नंबर्स है। And they are saying that k into two n minus k is the number of k into two n minus k is the number of, uh, cells जिसको आप रेड कर सकते हो, ठीक है। ये कैलकुलेट होके, uh, जो आता है वो मैं अभी आपको बता दूँगा थोड़ी देर में, ठीक है। अब आप देखिए इस, इस प्रॉब्लम को समझिए। मैं पहले कोई सी भी रो कलेक्ट कर सकता हूँ, कोई सी भी रो, ठीक है। इन्होंने क्या बोला है, मान लीजिए आप रो वन चूज करते हैं, <clears throat> ठीक है, सो वन प्लस के वन प्लस के। देखिए के कॉलम बर्बाद हो गए, एक रो जो आपने चूज की वो बर्बाद हो गई। तो हर every move results in results in k plus one bad rows, मतलब bad column slash rows, right. अब देखिए टोटल आपके पास n रोज है और n कॉलम है, तो 2n रोज एंड कॉलम्स है, और उसमें से आप ये मान लीजिए कि मतलब पहले मूव के बाद इतने बैड रो और कॉलम हो गए। उसके बाद दोस्तों आप मान लीजिए अगर आप रो टू चूज करते हैं एग्जाम्पल, क्योंकि रो टू सही थी, every subsequent move after first move, पहले मूव में तो भाई के प्लस वन सेल्स आपने बर्बाद कर दी, मतलब के प्लस वन रोज और कॉलम आपने बर्बाद कर दिए जिनको आप बैड बोल रहे हैं, मतलब उसमें बैड लिखा हुआ है इसलिए मैं बैड टर्मिनोलॉजी यूज कर रहा हूँ। नेक्स्ट मूव में एटलीस्ट एक रो तो बर्बाद होगी सही ना, जो रो तुमने सेलेक्ट की है वो तो बर्बाद होगी सही। So every subsequent move, every move result in k plus one, first move result in k plus one, uh, bad column, subsequent move result in one, at least one bad row और कॉलम। भाई एक ना एक कॉलम या रो तो बर्बाद होगा ही होगा। जैसे मैंने आपको बताया भाई पहले आपने रो वन लिया था तो R one C one C two से लेकर सी थाउजेंड के प्लस वन ये बर्बाद हो गए। अब आप रो टू चूज करोगे तो रो टू तो बर्बाद हो ही गई ना, राइट। अब उसके थर्ड मूव में आप ना रो टू चूज कर सकते हैं, ना रो वन चूज कर सकते हैं, ना कॉलम वन से लेकर कॉलम थाउजेंड तक मूव ये कर सकते हैं। इसका मतलब देखिए टोटल आपका टू एन थे, फर्स्ट मूव को हटाने के बाद इतने ऑप्शंस बचे हैं। अब आप ये मान लो एक बार के लिए, एक बार के लिए कि हर बार एक एक ही कम हो रहा है, एटलीस्ट वन बैड है ना, एटलीस्ट वन बैड है। आप मान लो कि एक ही बैड हो रहा है, क्योंकि अगर देखो ज्यादा बैड हुए तो हम कम रेड कर पाएँगे, ये कॉमन सेंसिकल बात है, ये लिखना पड़ेगी अपने को ऑल दो। मगर एटलीस्ट एक रेड, मतलब एक अगर कॉलम बर्बाद हो रहा है तो ही मैक्सिमम रेड होंगे। तो after first move two n minus k minus one steps are remaining, ठीक है। अब आप मान लो कि ये सब ले पा रहे हो आप, ठीक है। तो टोटल मिला के दिस प्लस वन जो पहला वाला मूव था, टू एन माइनस के रोज या कॉलम आप चूज कर सकते हो, टू एन माइनस के रोज या कॉलम आप चूज कर सकते हो, और हर एक रो या कॉलम में आप के को रेड कर सकते हो, मतलब के जो थाउजेंड है। सो बेसिकली हमने एक हाइपोथेसिस निकाला। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है सर, क्या गारंटी है कि हमें ऐसा कोई पेंटिंग मिल जाएगी कि हर बार एक ही बैड रो या कॉलम हो रहा हो, राइट। तो देखो दोस्तों इसमें क्या सिमेट्री है, सिमेट्री है। और ऐसे प्रूफ्स के अंदर क्या होता है, अगर आपने एक क्लेम मारा कि यार देखो ये तो आपने प्रूव कर दिया कि इससे ज्यादा नहीं हो सकता, है ना, ये तो प्रूव हो ही गया, इससे इससे ज्यादा नहीं हो सकता, क्योंकि आप मैक्सिमम कितने स्टेप चल सकते हो भाई, मैक्सिमम आप टू एन माइनस के स्टेप चल सकते हो पहली स्टेप को मिला के। तो हर स्टेप में आपको थाउजेंड रेड करना है, मतलब के रेड करना है, तो के into two n minus के मैक्सिमम आ गया। अब मैक्सिमम आएगा ये प्रूव करना पड़ेगा, तो मैक्सिमम आएगा उसके लिए देखो सिमेट्री होती है, वो क्या बोल रहा है भाई, पहले इसको आप रेड कर दो, फिर आप इसको रेड कर दो, फिर आप इसको रेड कर दो, मतलब सारी रो को चूज कर करके आपने रेड कर दी। अब देखिए आपने कितने रेड कर दिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, हर रो के अंदर स्टार्टिंग के रेड किए आप, ठीक है, तो के इंटू एन रोज थी, ये आपने रेड कर दिया इंटू के। अब देखिए दोस्तों के कॉलम आपने बर्बाद किया, अब हर कॉलम को चूज करो और रेड करो, ऐसे ऐसे रेड करना है, ऐसे रेड करना है, क्योंकि देखो इस पूरे कॉलम में कुछ भी रेड नहीं था। ये कितने कॉलम बचे, n minus के, एन माइनस के के अंदर आपने एन माइनस के कॉलम चूज किए और हर कॉलम के अंदर के आपने पेंट कर दी, तो टोटल मिला के के into two n minus के आ जाएगा। तो देखिए पहले आपने प्रूव किया कि मैक्सिमम ये हो सकता है, एंड then आपने एक मैपिंग दिखा दी जिसके अंदर ये आएगा। तो अगर आपने मैक्सिमम प्रूव किया है तो मेरा मानना है कि आपको 50% स्कोर मिल जाएगा और 50% आपको ये मैपिंग दिखाने का मिलना चाहिए, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। सो गाइस जो थर्ड वाला क्वेश्चन है वो मॉड्यूलर अरिथमेटिक का था, और क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले। Let P be an odd prime number and A B C be integer so that the integers a to the power 2023 plus b to the power 2023, b to the power 2024 plus c to the power 2024, c to the power 2025 plus a to the power 2025 is are all divisible by p. Prove that p divides each of a, b and c. तो जनरली दोस्तों ये बिल्कुल बिल्कुल इंट्यूटिव इसकी थॉट प्रोसेस है, बाय कॉन्ट्रडिक्शन ही करते हैं। सबसे पहले तो देखो इसके अंदर आप ऑब्जर्व करो, अगर ये p से डिविजिबल हुआ तो ये अपने आप p से डिविजिबल हो जाएगा, और ये p से डिविजिबल हुआ तो c भी हो जाएगा। तो होगा क्या, या तो तीनों ही p से डिविजिबल होंगे या तीनों नहीं होंगे, है ना। तो हमें बस ये बोलना है कि तीनों p से डिविजिबल नहीं हो सकते, जो कि हमारा ये लिखा हुआ है, राइट। अब आप देखिए इन्होंने k 2023 को चूज किया है, तो तीन स्टेटमेंट है, a to the power k plus b to the power k, a to the power k plus one plus b to c to the power k plus one, c to the power k plus two into a to the power k plus two. अब आप इन नंबर्स को देखिए, k, k प्लस वन और k प्लस टू, ये नंबर्स ऑब्वियसली कंसेक्यूटिव है, एपी में है। तो इन्होंने क्या ना, इन दोनों का प्रोडक्ट कंसिडर किया है, तो k into k plus two plus one is equal to k plus one का स्क्वायर होता है। ये एल्जेब्राइक आइडेंटिटी का फैक्ट बेसिकली यूज किया है। अब आपको बताता हूं कैसे। देखिए, अब a की पावर k into k plus two, ये पावर वाला रूल लगा दिया, a की पावर m की पावर n, a की पावर mn होती है, राइट। अब देखिए दोस्तों, मुझे पता है a की power k, k plus two, right, is congruent to a to the power k की पावर k प्लस टू, सब ये मॉड p चल रहा है। अब a की power k congruent to minus b to the power k आएगा ना, मॉड p, क्यों? क्योंकि a की पावर k प्लस b की पावर k डिविजिबल है, तो a की पावर k को मॉड्यूलर में हम लोग माइनस b की पावर k से रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, माइनस b की पावर k। अब ये देखिए, ध्यान से देखिएगा, अब ये माइनस बी, अब k हमें एक ऑड नंबर दे रखा है, ध्यान रखिएगा k क्या है, ऑड नंबर है, तो माइनस बी की पावर k या माइनस बी की, देखो माइनस बी की पावर k या माइनस बी की पावर k एक ही बात है, है ना, माइनस बी की पावर k या माइनस बी की पावर k, क्योंकि k एक ऑड नंबर है, हमने ही k को 2023 सेट किया है, ठीक है। तो माइनस बी के इंटू के प्लस टू आ गए, राइट। अब a की पावर k k प्लस टू, अब देखिए क्योंकि a की पावर k प्लस टू से हमने चालू किया है, हमारे पास कॉन्ग्रुएंस देखो a और b का रिलेशन k के अंदर था, a और c का रिलेशन k प्लस टू के अंदर था, इसलिए हमने k इंटू के प्लस टू लिया। अब हम बिल्कुल उल्टा करेंगे, पहले हमने k प्लस टू को बाहर रखा था, अब हम k को बाहर रखेंगे, तो हमने k को बाहर रखा तो इससे हमारा ये भी आ गया, और इन दोनों स्टेटमेंट से हमारे पास ये आ गया। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, राइट, कि b की power k into k plus two is congruent to c। मतलब ये वन ऑफ दो सोल्यूशन है जो बहुत ज्यादा क्लियर था, बहुत ज्यादा मतलब इंट्यूटिव था, जिसको जो अगेन INMO तक पहुंचा है उसने आरएमओ के लिए पढ़ा होगा, मॉडुलर अरिथमेटिक पूरी पढ़ी होगी। ये सोल्यूशन बहुत इजीली अंडरस्टैंडेबल है, ठीक है। c की पावर के, अब इसमें क्या किया, दोनों साइड c मल्टीप्लाई किया ताकि k प्लस वन स्क्वायर बनाया जा सके। तो c की पावर k प्लस वन स्क्वायर, अब c की पावर k प्लस वन के स्क्वायर को, ये बहुत इंपॉर्टेंट थॉट है, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, और c की पावर k प्लस वन को माइनस बी की पावर k प्लस वन लिख सकते हैं, राइट, माइनस बी की पावर k प्लस वन। अब देखो यहाँ पे दोस्तों, माइनस बी की पावर k प्लस वन आप लिख रहे हैं और k प्लस वन क्या है, इवन है, तो वो b की पावर इवन ही बन जाएगा, है ना। माइनस बी की पावर k प्लस वन को यहाँ पे b की पावर k प्लस वन का स्क्वायर इसीलिए लिखा है, ठीक है।
क्योंकि वो इवन बन जाएगा। जैसे मैं बता देता हूँ आपको, जैसे माइनस वन की पावर, अगर माइनस टू की पावर अगर आप फोर कर रहे हो तो उसको आप टू की पावर फोर ही लिख सकते हो ना, क्योंकि पावर इवन है, तो ये पावर इवन हो गई, ठीक है। अब इसको फिर अलग अलग करके लिख दिया। अब क्योंकि देखिए ये b की पावर, b की power k into k plus two को आप c की power k into k plus two लिख सकते हो, ये कैंसिल, मतलब ये और ये फाइनली किसके बराबर था, k प्लस वन के स्क्वायर के। तो यहाँ से आप बोल सकते हो b is congruent to c। तो b और c सेम रिमाइंडर छोड़ रहे हैं p पे डिवाइड करने के। इसका मतलब b की power k plus one plus c की पावर k प्लस वन, क्योंकि सेम रिमाइंडर है, मॉड्यूलर अरिथमेटिक के अंदर यही आ जाएगा ना, b की power k plus one congruent to c की पावर k प्लस वन, ये आ जाएगा टू। अब देखिए ये एक इवन नंबर है, p क्या है, एक ऑड नंबर है, राइट। मतलब आप ये खुद सोच के देखिए ना, रिमाइंडर अगर ये दोनों डिविजिबल नहीं होते, इनका रिमाइंडर सेम है b और c का, तो इस वाले स्टेटमेंट को देखिए आप, ये रिमाइंडर r1 छोड़ेगा और ये रिमाइंडर r1 छोड़ेगा, बाय कॉन्ट्रडिक्शन, मतलब कॉन्ट्रडिक्शन चल रहा है अभी, तो r1 plus r1 two r one. अब टू आर वन जीरो कैसे हो सकता है, आप बताइए। टू आर वन एक ही तरीके से जीरो हो सकता है कि जो आर वन है ना वो जीरो हो। इसका मतलब बी और सी डिविजिबल है पी से, पी डिवाइड्स बी, और ये कॉन्ट्रडिक्शन आ गया और इससे प्रूफ हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसके अंदर दोस्तों अगर आपने ये आ, किया है ना कि ये बोला है कि यार ए बी सी तीनों ही पी से डिविजिबल नहीं होंगे या तीनों डिविजिबल होंगे, जो हमारा स्टार्टिंग स्टेटमेंट था, यहाँ से आपने स्टार्ट किया, यहाँ पे थोड़ी बहुत फाइट मारी होगी ना, तो इसकी पार्शियल मार्किंग आप लोगों को मिल सकती है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलिए दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर फोर पर हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर काफी आ, मतलब ये काफी डिमांडिंग प्रॉब्लम है, ऐसा मैं मानता हूँ, तो इसका एक्सप्लेनेशन मैं कर देता हूँ यहाँ पे। Problem number four, a finite set S of positive integer is called cardinal if S contains the integer mod S, where mod S denote the number of distinct elements in S. ठीक है, तो यहाँ पे आप एग्जांपल देख लेते हैं पहले इसको समझने के लिए। भाई वन थ्री फाइव एक कार्डिनल सेट है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने, तीन है, और तीन इस सेट के अंदर भी आ रहा है, तो ऐसे सेट को कार्डिनल सेट कहते हैं। ठीक है, because it contains exactly three distinct elements and the set contains three. फिर क्या बोल रहा है, एक function f set of positive integer से इटसेल्फ पे डिफाइंड है, मतलब f क्या है, एन टू एन, ये आप बोल सकते हैं, such that for any cardinal set S। तो अब देखिए दोस्तों, एक सेट कार्डिनल सेट आपने लिया, राइट, एक कार्डिनल सेट आप लोगों ने लिया, ठीक है, अब एफ ऑफ एस उस पर लगाया, ठीक है, इज ऑल्सो कार्डिनल, तो F S denote the set of all integers that can be expressed as f of a for some a belongs to S. Find all possible values of f 2024. अब क्या बोल रहा है देखो, F S is also cardinal. अब देखिए ध्यान से देखिए, ये फंक्शन की डेफिनेशन है। Let f be a function from the set of positive integer to itself such that for any cardinal set S, the set S is also cardinal. ये 100% है कि कार्डिनल होगा ही होगा वो। F की डेफिनेशन इस तरह की है। Here fs denote the set of all integers that can be expressed as fa. ये तो ठीक है। अब हमें ये पूछा है कि f 2024 की पॉसिबल वैल्यूज क्या होंगी, ठीक है। अब आप देखिए दोस्तों, इस सॉल्यूशन में सबसे पहले ये बोला गया है कि यार आप fx को 1 ले लो, ठीक है। अब आप कोई सा भी कार्डिनल सेट लो, जैसा आपने देखा कार्डिनल सेट लेना पड़ेगा, आप एक ही कार्डिनल सेट ले सकते हो 1। ये कार्डिनल सेट क्यों है? क्योंकि इसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, 1, और ये 1 से मैप है। फिर आप एक कार्डिनल सेट लो 2 2 0 2 4, राइट, और उसको मैप करो 2 2 0 2 4 से। 2 क्यों लिया आपने, देखो आप समझिए, कार्डिनल सेट बनाना जरूरी है। कार्डिनल सेट बनाने का मतलब इसमें दो एलिमेंट और दो इसके अंदर होना चाहिए, तो 2024 के अलावा एक और लेना पड़ेगा ना। 2024 के अलावा एक कुछ भी लो, आपने मान लीजिए x माना, अब ये कार्डिनल सेट है तो दो एलिमेंट है तो दो होना चाहिए, तो उस x की वैल्यू 2 आ जाएगी। तो टू कॉमा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से टू कॉमा आप एक्चुअली क्या ना कुछ और भी मान सकते हैं, इसको 2024 मानना जरूरी नहीं है, a मान सकते हैं। तो आप एफ 2024 की वैल्यू डेफिनेटली यहाँ पे, अ, 2 मान सकते हैं, ठीक है। तो एक वैल्यू एफ 2024 की 1 आ गई, एक वैल्यू एफ 2024 की 2 आ गई। अब ये क्या बोल रहे हैं, देखो यहाँ पे ये ए कुछ भी हो सकता था, ठीक है, मतलब ये कह रहा है ऐसा, राइट। अब ये बोल रहा है the function f x equal to 1 for all x belongs to N works, ठीक है, f 2024 equal to 2 also works, finally f x equal to x for all x belongs to N works as well. अब देखो इसकी, देखो आप 1 से लेकर 2024 तक आपने सेट लिया, इसको आप f x equal to x से मैप कर दीजिए। ये कार्डिनल सेट है क्योंकि 2024 एलिमेंट्स है इसके अंदर और 2024 भी इसका पार्ट है, और एफ 2024 इक्वल टू, अ, ये ले लीजिए आप एफ 2020 मतलब 2024 ही, राइट। अब पहले देखिए ये रीजनिंग अपन लोग कर लेते हैं कि टू कॉमा ए अगर आपने लिया तो ये ए 2024 के अलावा कुछ और नहीं हो सकता है, ठीक है। ये मतलब इसको, इसको, इसको यहाँ पे आप ए कुछ भी नहीं रख सकते बेसिकली, या फिर आप इसको अपन तो एक काम करते हैं यहीं तक ही लेते हैं जो इन्होंने बोला है।
इन्होंने क्या बोला है, आप इसको f x equal to one तो हो गया, f twenty twenty four equal to two में इस तरह से लीजिए, आप ये कार्डिनल सेट लीजिए, उसको टू से मैप कर दीजिए, राइट। तो कार्डिनल सेट लेना जरूरी है। मैं फिर से बोल रहा हूं दोस्तों, ये फंक्शन एफ एक्स ऐसा था जो बेसिकली इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है कि वो जब इस पे ऑपरेट होगा तो कार्डिनल सेट ही निकलना, निकल के आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों का two comma for any cardinal F S is also cardinal, तो एक और तो लेना ही पड़ेगा हमें, टू कॉमा आप ए ले लीजिए, ए ही लीजिए एक बार तो, है ना। अब देखिए यहाँ पे एफ टू अगर टू हो गया तो वो f x equal to x वाले केस में कवर हो जाएगा, है ना। अब एफ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को हमने टू लिया तो एफ टू को हमें वही वैल्यू लेनी पड़ेगी जो यहाँ पे वैल्यू है, तो इसलिए ए को हमें ट्वेंटी ट्वेंटी फोर एज्यूम करना पड़ेगा। अब इसी को एक्सप्लेन करने के लिए देखिए ये और आगे क्लियर कैसे हो रहा है, इन्होंने ये क्लियर है। अब क्या बोल रहा है कि एक कोई पर्टिकुलर एक इंस्टेंस लिया है फंक्शन का, f x x belongs to natural number, ठीक है। The cardinal set one gives f one equal to one, ये क्लियर हो गया, ठीक है। Consider the following two cases, एक तो क्लियर हो ही गया आपको सबसे ऊपर वाला। अब मान लीजिए ये अनबाउंडेड है, मतलब ये वाला जो फंक्शन है ये अनबाउंडेड है, राइट। इसका मतलब आपने नेचुरल नंबर का ऐसा सबसेट लिया है जो कार्डिनल है, ठीक है। अब उसमें कार्डिनल कैसे लेंगे, देखिए I M F is unbounded, fix any n belongs to natural number, कोई सा भी n belongs to natural number आपने लिया है। अब अगर आपने और एन ग्रेटर देन वन लेना है, अब इससे एन माइनस वन छोटे, जैसे मान लीजिए एन आपने टेन लिया तो एक छोटा के लिए नाइन, नाइन नेचुरल नंबर्स आप लोगों को मिल जाएंगे, राइट। अब क्या बोल रहा है, pick n minus one distinct integers k one से k n minus one such that f of k i does not belong to n comma f n, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ध्यान से देखिए, ये वाली लाइन बहुत ट्रिकी है। Pick n minus one distinct integers, k one से के एन माइनस वन आप लोगों ने एक इंटीजर चूज किए हैं, ठीक है, डिस्टिंक्ट है ये, right, by the way, right. और एफ के आई जो है ना, एफ ऑफ के आई, जैसे f of k one, f of k two, ये सब, ये एन के बराबर भी नहीं हो सकते, मतलब ये वाली जो वैल्यू है ना एन के बराबर होगी ना एफ एन के बराबर होगी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये दोनों आपको ध्यान रखना है। मतलब इसका ये कैसे सिलेक्शन हो रहा है मैं आपको फिर से बता देता हूं एक बार। ये सिलेक्शन ऐसे हो रहा है, मान लीजिए आपने एन की वैल्यू टेन, ट्वेल्व चूज की, ठीक है, एन की वैल्यू या छोटी लेते हैं तो फोर चूज की। अब आपको के वन एक इंटीजर लेना है, के टू एक इंटीजर लेना है, के थ्री एक इंटीजर लेना है, ये तीन इंटीजर लेने हैं। अब एफ के वन एक इंटीजर हो सकता है, एफ के टू दूसरा इंटीजर हो सकता है, एफ के थ्री तीसरा इंटीजर हो सकता है, राइट। ये तीनों ही जो वैल्यू है ना, should not be equal to four comma f of four, ये, ये क्लेम कर रहे हैं, ठीक है। इस क्लेम का फायदा होगा। And f k I are all pair wise distinct, और ये सब अनइक्वल होने चाहिए, ये सब अनइक्वल होने चाहिए, ठीक है। Then n comma k one से k n minus one is a cardinal set. ये कार्डिनल सेट क्यों होगा? क्योंकि देखिए एन डिस्टिंक्ट इंटीजर आ गए, उसमें एन आपने जोड़ दिया तो टोटल एन एलिमेंट्स हो गए, एन एलिमेंट्स के साथ एन आपका कार्डिनल नंबर हो गया, राइट। अब आप देखिए ये कार्डिनल सेट है। अब f n comma f k one, इस पे एफ ऑपरेट होता है, f n, f k one, f k two, ये सब एफ के एन माइनस वन आ गए, राइट। ये सब पेयर वाइज डिस्टिंक्ट है, याद कीजिए, ये भी डिस्टिंक्ट आएगा, तो ये भी एक कार्डिनल सेट है। ये कार्डिनल सेट मिलना चाहिए आपको, ये कार्डिनल सेट मिलना चाहिए। अब ये कार्डिनल सेट मिलना चाहिए, ये सब एन के बराबर हो नहीं सकते, एफ एन के बराबर, है ना, एन और एफ एन के बराबर आपने नहीं लिए, देख लीजिए आप, आपने नहीं लिए, तो इसका मतलब एफ एन एन ही आएगा। Is a cardinal set with n distinct element, n lies in this set, n इसके सेट के अंदर लाई करेगा। एफ की डेफिनेशन यही थी कि ये कार्डिनल सेट होगा तो एफ एन एन ही होगा, राइट। एफ एन एन वापस से मैं बता रहा हूँ, देखो f k one, f k two, f k three, f k n minus one आप लोगों ने इस कंडीशन के दौरान एन और एफ एन नहीं लिए थे, राइट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। So this gives the identity function, जो आइडेंटिटी फंक्शन हम लोग बात कर रहे थे। अब मान लीजिए वो बाउंडेड है, I am F is bounded एक बार के लिए, ठीक है। तो अब क्या बोल रहा है कि f x less than equal to m है, एम ए कोई नेचुरल नंबर होगा, for all x belongs to natural number and for some integer m greater than zero. अब यहां पे क्लेम किया है फॉर, भाई देखो ये मेरी थॉट प्रोसेस नहीं है, ये सॉल्यूशन है जिनको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है। For any integer a satisfying a one से लेकर m, if there are infinitely many integers n belongs to n, then fn equal to a, then a equal to 1। देखिए इस क्लेम को समझिए, for any integer a, a 1 से m के बीच में, क्योंकि बाउंडेड फंक्शन है, if there are infinitely many integers n belongs to capital N such that f of n equal to a, then a has to be equal to 1। ठीक है, अब ये इसका प्रूफ देखिए, let b greater than 1 be one of the integers with f of b equal to a। ठीक है, कोई सा भी एक हम लोगों ने यहाँ पे लिया है और ये बोला है कि अगर इनफाइनाइटली मैनी इंटीजर्स इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो ए वन ही हो सकता है, ये ध्यान रखिए। उसका वैसे रीजन देखो आपको यहीं पे क्लियर हो जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसका मैं कोई सा भी सबसेट लूँ, जैसे मान लीजिए, अ, इनफाइ मतलब कोई सी भी वैल्यू, जैसे b one b two infinite set है, ठीक है, ये ए पर मैप्ड हो रही है, सारी वैल्यू ए के बराबर है, ठीक है। तो क्योंकि ये कार्डिनल सेट आना चाहिए, है ना। अब यहाँ पे चलो इसका ही देख लेते हैं। One of the integer with f b equal to a, consider b minus one other distinct integer such that f c i equal to a for i 1 से b and c i are all pairwise distinct, then b c one c, ये कार्डिनल सेट है, पिछले वाले की ही रीजनिंग है। So the image set which consist of singleton A is cardinal, ठीक है। तो अब देखो दोस्तों, सिंगल सेट कार्डिनल कैसे हो सकता है, है ना। क्या किया इन्होंने, आप देखो बहुत सिंपल सा कंस्ट्रक्शन किया है, मैं आपको इस कंस्ट्रक्शन को समझाता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने बी को 10 चूज किया, अब B one B two C one C two C nine आप एलिमेंट लीजिए जो सब कहां पे मैप हो रहे हैं, ए पर मैप हो रहे हैं, और इसमें आप बी को जोड़ दीजिए तो ये कार्डिनल सेट हो गया, कार्डिनल सेट हो गया। सोच के देखो एफ ऑफ बी भी ए है, है ना, एफ ऑफ बी ए दे रखा है। ये कार्डिनल सेट क्यों हो गया, क्योंकि इसमें बी एलिमेंट से बी इसके अंदर है। तो अगर इस पे एफ ऑपरेट हो रहा है और इन सबकी वैल्यू ए ही है तो ये भी कार्डिनल सेट होना चाहिए। अगर सिंगलटन सेट कार्डिनल सेट है तो ए वन ही होगा, राइट। तो ये क्लियर हो गया। फॉर एवरी टू एम से m there are only finitely many integers x such that f x equal to m, thus there exists an integer n greater than 1, this, तो दिस। तो ये देखो, अब ये बेसिकली एफ ऑफ 1 और एफ ऑफ 2 ये हम लोग पहले ही प्रूव कर चुके हैं, जो पहले वाला था, ठीक है ना। तो इसका मतलब हमारा 1 हो गया, 2 हो गया और एक आइडेंटिटी फंक्शन, आइडेंटिटी फंक्शन हमने यहां प्रूव किया है, 1 और 2 हमने यहां पे एडिशनली प्रूव कर दिया। तो वैल्यू 1 हो सकती है, 2 हो सकती है, 2024 हो सकती है। इसकी रीजनिंग मेरे हिसाब से तो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो अगर किसी बच्चे ने इसका एलिगेंट सॉल्यूशन किया है तो बहुत अच्छी बात है, बट ये तो काफी कॉम्प्लिकेटेड रीजनिंग मुझे लगी। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाय गाइस, तो अब देखो प्रॉब्लम नंबर 6 हम लोग देखते हैं। प्रॉब्लम नंबर 6 के अंदर क्या बोल रहा है कि इस तरीके से ए एन और बी एन को डिफाइन किया है। A N is equal to square root of n square plus one plus square root of n square. तो एन स्क्वायर के आगे देखो यहाँ पे ऑड नंबर्स जोड़ रहे हैं, यहाँ पे इवन नंबर्स जोड़ रहे हैं, और ये बोला है determine all positive integers n greater than equal to 3 for which greatest integer of a n is equal to greatest integer of b n. अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं फॉर एनी रियल नंबर। वैसे इसका एक्सप्लेनेशन भी दोस्तों फेयरली स्ट्रेट फॉरवर्ड था, राइट। अब इन्होंने क्या किया है, एक m को अज्यूम किया है n square plus n by two, ठीक है, n belongs to natural number, okay. अब ये क्या बोल रहा है, b n minus a n less than half है, पहली बात तो ये, ठीक है। अब बी एन आप देखिए इंडिविजुअल समेशन लीजिए तो ये क्या हो जाएगा, individual summation b n minus a n को अगर मैं लूंगा तो ये इंडिविजुअल समेशन हो गया। फिर इसको रैशनलाइज किया, इन दोनों में देखो एक का ही फर्क है, रैशनलाइज करके आप यहां तक पहुंच जाओगे। अब ये वाला जो डिनोमिनेटर है ना, देखो 1 upon square root of n square plus two k is less than 1 upon n, राइट। मतलब ये और ये दोनों ही, ये इंडिविजुअल टर्म एन से बड़ी है, ये इंडिविजुअल टर्म एन से बड़ी है, तो बेसिकली जो डिनोमिनेटर है ना वो आपका टू एन से बड़ा है, तो one upon denominator one upon two n से छोटा होगा, तो इसका जो समेशन है ना वो बेसिकली हाफ से छोटा आ गया, करेक्ट। तो B N minus A N half से छोटा है, एक तो ये हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या बोल रहा है कि A N less than B N less than C N होगा, मतलब एम एक ऐसा इंटीजर है जो ए एन से बी एन के बीच में आएगा, मतलब एम एक ऐसा नंबर है जो ए एन से बी एन के बीच में आएगा। तो अब इसने क्या किया, A N minus N square किया, ये आ गया A N minus N square के अंदर, राइट। तो A N minus N square के अंदर वापस से रैशनलाइज किया तो टू के माइनस वन और ये आ गया। अब ये फिर से टू एन के बराबर है, N plus N two N. अब देखिए टू एन बाहर आ गया, one upon two n, sigma two k minus one, sum of odd numbers n square होता है, तो n square by two n, n by two आ गया, राइट। और यहीं से बेसिकली, यहीं से आपको हिंट मिलेगी कि एम को कैसे चूज किया गया है। एम को n square plus n by two इसी वजह से चूज किया गया है क्योंकि यहाँ पे आंसर एन बाई टू आता है। सिमिलरली बी एन जो है वो एन बाई टू से बड़ा है, राइट। यहाँ पे देख लीजिए आप एन बाई टू से बड़ा आ रहा है। तो अब देखिए क्या हो गया, एम जो है वो ए एन से बी एन के बीच में आ गया, और ये भी है कि B N minus A N half से छोटा है, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों पता है क्या है, ग्रेटेस्ट इंटीजर दो ही केस बन सकते हैं, ये आई प्लस वन हो जाए और ये आई हो जाए, या फिर ये दोनों ही आई के बराबर हो जाए। इसके अलावा कोई और केस पॉसिबल नहीं है ग्रेटेस्ट इंटीजर में। ये दोनों ही या तो आई हो जाए, और ये वाला केस हमें लेना है, ये वाला केस हमें रिजेक्ट करना है। अब देखिए वो क्या बोल रहा है कि एम एन अगर इवन हुआ, मान लीजिए एम आपने क्या लिया है, ध्यान से देखिएगा, n square plus n by two, तो ये बिलोंग्स टू इंटीजर हो जाएगा। एन अगर इवन है तो एम इंटीजर है, तो इन दोनों के बीच में एक इंटीजर आ गया, तो इसका मतलब greatest integer of B N M होगा और इसका greatest integer m minus one होगा, तो एम इवन नहीं हो सकता, एन बिलोंग्स टू इवन नहीं हो सकता। अब एम को ऑड लीजिए, एम को मतलब एन को ऑड लीजिए, राइट। एन को ऑड लेते ही आपका एम माइनस हाफ और एम प्लस हाफ दोनों इंटीजर्स आ जाएंगे, राइट। क्योंकि देखिए प्लस हाफ ही बचेगा, है ना। इसका फ्रैक्शन पार्ट अगर लेंगे आप, अगर एन को ऑड लिया है तो फ्रैक्शन पार्ट ऑफ जो एम होगा, फ्रैक्शन पार्ट ऑफ एम होगा वो हाफ होगा। तो एन ऑड होने की वजह से m minus half m plus half ये इस तरह से आ जाएगी, मतलब इसके अगल बगल वाले इंटीजर। अब देखिए दोस्तों आप, क्योंकि ए एन एम से छोटा है तो greatest integer of a n तो पक्का एम माइनस वन आएगा, राइट। और b n minus a n आपका लेस देन हाफ, <laughs> राइट। तो अगर ए एन एम माइनस, मतलब एम माइनस हाफ आ गया तो इसका मतलब देखो मैं आपको बताता हूँ, ए एन जो होगा आपका वो एम माइनस हाफ से एम प्लस हाफ के बराबर होगा। अब आप हाफ ऐड कर दीजिए इसके अंदर, जो बी एन हो सकता है मैक्सिमम, एम माइनस वन से एम प्लस वन हो गए, हाफ ऐड किया ना आपने, तो ये एम से एम प्लस वन हो गया। अब देखिए एम से एम प्लस वन के बीच में एक ही इंटीजर है जो कि एम प्लस हाफ, तो इसका मतलब greatest integer of B N भी आ, मतलब एम माइनस हाफ ही हो जाएगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर ये इससे छोटा आएगा, ये हाफ से छोटा आएगा, तो greatest integer of B N भी आपका एम माइनस हाफ होगा, जो कि यहाँ पे दे रखा है। देखिए ये देख लीजिए, मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, M minus half, M minus half, B N minus B N minus A N, right, half को रखा है, हाफ की maximum value B N minus A N, right, तो A N plus B N minus A N और ये एम प्लस हाफ से बड़ा हो गया, ठीक है। तो इस केस में जैसा कि मैंने आपको बताया इस तरीके से आ जाएगा। तो आंसर जो है इसका ऑल ऑड नंबर आएगा, only integers n greater than equal to 3 that satisfy the condition are odd numbers and all of them work. तो ऑल ऑफ देम के लिए ये प्रूफ आ गया, right. So this concludes the INMO solutions guys. Obviously जो पेपर था वो काफी अच्छा था, जो कट ऑफ है वो 36 से 42 के बीच में स्टूडेंट्स के ओपिनियन के बेस पर है। तो यही तक आज था, तो आई होप आप लोग को अच्छा लगा। प्रॉब्लम नंबर 5 दोस्तों हम लोग अलग से सॉल्व करके डालेंगे, तो प्रॉब्लम नंबर फाइव को, प्रॉब्लम नंबर 5 थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, उसको अलग से हम लोग सॉल्व करके डालेंगे। तो ये P1 से P4 प्लस P6 है, और जो भी जैसा भी आपको लगा आप लोग प्लीज कॉपी बताइएगा। वापस से मैं आपको बता रहा हूँ, we have just explain the given solutions, let's crack it.